हेलो फ्रेंड्स, आज हम गेहूं के आटे से Gulab jamun बनाएंगे। आपको पता नहीं चलेगा ये गेहूं के आटे से बनाया हुआ Gulab jamun है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा और आप इसको एक बार अगर बनाएंगे बार-बार बना के खाने को मन करेगा और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे गेहूं के आटे से Gulab jamun. अभी एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे। अभी हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए अभी हम इसमें डाल देंगे दो कप चीनी। और इसमें डाल देंगे ढाई कप पानी, दो कप और हाफ कप, और इसको उबालने के लिए छोड़ देंगे। जैसे पानी में चीनी अच्छे से घुल जाएगा और थोड़ा उबलना आना स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा चिपचिपा वाला चाशनी आपको बनाना होगा। अभी देखिए पानी उबल रहा है। अभी हम इसमें थोड़ा सा इलायची डाल देंगे फ्लेवर के लिए और इसको अभी चेक करेंगे ये हुआ कि नहीं। आपको थोड़ा सा चिपचिपा वाला चाशनी बनाना होगा, तार वाला चाशनी नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा चिपचिपा लगेगा। देखिए अभी चाशनी हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे और थोड़ा सा लेमन इसमें स्क्वीज कर लेंगे, नहीं तो ये जम जाएगा। अभी इसको साइड में रख लेंगे। चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस को। अभी एक बड़ा सा बाउल लेंगे और एक छन्नी ले लेंगे। इसमें डाल देंगे एक कप गेहूं का आटा, जिससे आप रोटी बनाते हैं वही आटा है ये। ऐसे जो मेजरिंग कप आता है इससे हम एक कप लिए हैं। आप किसी भी बाउल का सेट कर लीजिए अगर आपके पास ऐसे मेजरिंग कप नहीं है, और उसी बाउल में आप सारे मेजरमेंट कर सकते हैं। अभी इसको छान लेंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे एक कप मिल्क पाउडर, एक कप आटा और एक कप मिल्क पाउडर। इसको भी अच्छे से छान लेंगे और इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और इसको भी अच्छे से छान लेंगे और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी देखिए अभी सारे चीज़ को हम ऐसे मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे थ्री टेबलस्पून देसी घी। चाहे तो आप रिफाइंड ऑयल या डालडा भी डाल सकते हैं। अभी इसको अच्छे से हाथ में मिक्स कर लेंगे। देसी घी डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, इसीलिए ज़्यादातर आप देसी घी अगर डालेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अभी देसी घी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
अभी हम इसमें डाल देंगे हाफ कप। अभी देखिए मिल्क लिए हैं, इसको थोड़ा थोड़ा डालेंगे और अच्छे से जैसे आटा गूंथते हैं इससे थोड़ा नरम होगा, नरम आटा आपको गूंदना होगा। हाफ कप दूध लिए हैं, अगर ज़रूरत पड़ेगा और थोड़ा दूध ले लेंगे। अभी देखिए और थोड़ा दूध लगेगा इसमें, अभी और हाफ कप ले लेंगे और इसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। जैसे आप आटा गूंदते हैं उससे नरम रहेगा आटा। एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। अभी देखिए इतना दूध बच गया है। अभी हाथ में थोड़ा सा घी लगा के इसको अच्छे से चिकना कर लेंगे। अभी देखिए हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेंगे और छोटा-छोटा बॉल बनाएंगे। जैसे इसमें क्रैक नहीं होना चाहिए, अच्छे से चिकना करके छोटा-छोटा बॉल बना लीजिए। अभी देखिए इसे अच्छे से चिकना करके सारे गोला हम बना लेंगे। देखिए अभी सारे गोला बना लिए हैं। अभी चलिए नेक्स्ट प्रोसेस को। अभी हम ऑयल गरम करेंगे, हल्का सा गरम करेंगे, ज़्यादा गरम नहीं करेंगे, नहीं तो ये तुरंत जल जाएगा। इसलिए ऑयल को हल्का गरम करके gulab jamun को फ्राई करेंगे। एक तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएंगे। याद रखिए जब आप इसको फ्राई करेंगे गैस का फ्लेम को लो मीडियम रखिए। अगर ज़्यादा हाई फ्लेम कर लेंगे ये gulab jamun तुरंत जल जाएगा और इसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। ये धीरे-धीरे होगा और चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी देखिए धीरे-धीरे हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है और थोड़ा इसको फ्राई करेंगे और इसके बाद हम निकाल देंगे। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये खाने में बहुत टेस्ट लगता है, आपको पता नहीं चलेगा ये गेहूं के आटे से बनाया हुआ gulab jamun है और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। ये पूरा गोल्डन ब्राउन हो गया है, अभी हम इसको निकाल देंगे और दूसरा जो गोला है इसको भी ऐसे फ्राई कर लेंगे।
अभी हम दूसरा जो बॉल रखे थे इसको भी ऐसे फ्राई कर लेंगे। अभी हम सारे गोला को फ्राई कर लिए हैं। अभी चलिए नेक्स्ट प्रोसेस को। अभी हम चाशनी को थोड़ा सा गर्म करेंगे। याद रखिए, ठंडा चाशनी में आप अगर gulab jamun डाल देंगे ये अच्छे से सोख नहीं होगा तो इसका टेस्ट ख़राब लगेगा। इसीलिए जब आप बॉल इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्का गर्म कर दीजिए और इसमें gulab jamun डाल दीजिए और इसको एक मिनट के लिए बॉईल करेंगे। हल्का सा बॉईल करेंगे, ज़्यादा नहीं, एक मिनट के लिए बॉईल करेंगे। देखिए ये थोड़ा बॉईल हो गया है। अभी हम इसको निकाल देंगे और चार से पाँच घंटा के लिए रख लेंगे। चाहे तो आप इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं, ये अच्छे से सोक हो जाएगा। अभी हम इसको साइड में चार पाँच घंटे के लिए रख देते हैं, चाहे तो आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। और इसके बाद हम इसको सर्व करके आपको दिखाएंगे। देखिए चार से पाँच घंटा हो गया है, gulab jamun अच्छे से चाशनी में सोक हो गया है। अभी हम इसको काट के आपको दिखाएंगे। बहुत अच्छे से हुआ है, बहुत सॉफ्ट हुआ है और खाने में भी ये बहुत टेस्ट लग रहा है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अभी हम इसको एक काट के आपको दिखाएंगे। देखिए कितना सॉफ्ट हुआ है। अभी इसको काट के दिखाएंगे आपको। देखिए पूरा अंदर के तरफ से चाशनी अच्छे से सोक हो गया है। अभी और एक gulab jamun आपको काट के दिखाएंगे। देखिए देखिए कितने अच्छे से हुआ है और कितना सॉफ्ट हुआ है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.